हाती बड़ा बुधिमान जानवर माना जाता है लेकिन वो कभी कभी खुद को ऐसी मुसीवत में फसा लेता है कि उसकी जान पर बनाती है अगर भारी भर कम हाती जान लेवा दलदल में फस जाये तो कोई क्या करे वही कुए में गिरा हाती का बच्चा भी जान की गुहार लगाता रहता है और किसी को कोई रास्ता नहीं सूचता जब मुसीवत में फसते हैं गजराच मुश्किल हो जाता है उनको बचाना आफ़त ऐसी आती है कि जान पर मनगाने लगता है जबरदस्थ खत्रा कभी दलदल खीचता है मौत की ओर तो कभी कुए बन जाता है मौत का कुए जंगल पर राज करने वाला विशाल का हाती हो या फिर हो हाती का बच्चा भारी पढ़ती है जिन्दगी और मौत की लड़ाई पहले रुख करते हैं उस हाती की ओर जो फंसा है गहरे दलदल में ये नजारा है असम के नौगाउं इलाके का पता नहीं कैसे ये हाती इस दलदल में फंस गया है लेकिन ये दलदल बेहत खतरनाक है क्योंकि इसमें जो भी गिरता है उसका बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है हाती जितना भी बाहर आने की कोशिश कर रहा है वो उतना ही अंदर धंस्ता चला जाता है हाथी को इस हाल में कैसे छोड़ा जा सकता है उसे बचाने के लिए आसपास के लोग इकठा हो गए हैं लेकिन इतने भारी भरकम जानवर को दलदल से निकालना कोई आसान काम नहीं गाओं वाले ऐसे तरीके आजमा रहे हैं जिससे हाथी खुद जोर लगा कर निकल जाए लेकिन सारी तरकीब नाकाम साबित हो रही है बेचारा हाथी अपनी बेबसी पर आँसु बहा रहा है लेकिन कोई क्या करें कैसे बचाए हाथी को खैर इस हाथी की जान बच गई मोटी रस्यों की मदद से उसे बांध कर दलदल से निकाल लिया गया बेमौत मरने से बच गया एक बेजुबान मगर इस बेचारे हाथी के बच्चे की मुसीबत तो वाकई बहुत गहरी है वो गिर गया है एक गहरे कुए में कुए में गिरे इनसान का बचना तो मुश्किल होता है फिर ये हाथी कैसे बचेगा इसकी करुण बुकार सुनकर आए लोगों को इसे निकालने का कोई तरीका नहीं सूज रहा चलिए देखिए इस हाथी के बच्चे को बचाने के लिए क्या तरीका निकाला गया है गठे खोदने वाली जेसी भी मशीन बुला ली गई है इरादा है कुए को एक तरफ से तोड़ कर रास्ता निकाल देने का सब कोई मिलकर इस हाथी को बचाने की भरपूर कोशिश कर रहे है आखिर एक बेजुबान की जिन्दगी का सवाल है हाथी को भी लगता है हालात की गंबीरता का अंदाजा हो गया है तभी तो चुप चाप अच्छे बच्चे की तरह खड़ा है उसे भी तो जिन्दगी प्यारी है चलिए यहाँ भी कोशिशे रंग लाइन हाथी के निकलने लायक रास्ता बना दिया गया लेकिन इतना तो तय है कि अब ऐसी शैतानी हाथी का यह बच्चा कभी नहीं करेगा आज तक ब्यूरो